हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टोयोटा की तरफ से आने वाली एक न्यूली लॉन्च पिकअप ट्रक जो कि रहेगा हाइलक्स। अब अगर इसके वेरिएंट की बात करें तो जो आप वेरिएंट देख रहे हैं ये है इसका बेस वेरिएंट। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इसकी फ्रंट साइड से। फ्रंट साइड से बात करें तो इसके अंदर जो आपको हेडलैम्प्स मिलेंगे ये हेलोजन ही मिलेंगे क्योंकि ये बेस वेरिएंट है। लेकिन अगर नीचे से देखें तो इसके अंदर आपको एलईडी फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं। ओवरऑल इसकी फ्रंट लुक फॉर्च्यूनर से इंस्पायर्ड लगती है एंड अगर ग्रिल की बात करें तो वो आपको पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर मिलेगी। नीचे से देखें तो इसके अंदर आपको सिल्वर फिनिश के अंदर स्किड प्लेट भी मिल जाती है। एंड अगर बात करें इंजन ऑप्शन की तो इसके अंदर आपको सेम 2.8 लीटर का इंजन मिलता है जो कि आपको फॉर्च्यूनर के अंदर भी मिलता है। तो चलिए अब हम चलते हैं इसकी साइड लुक में एंड देखते हैं आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। साइड से बात करें तो इसके अंदर आपको 17 इंचेस के अलॉय Wheels मिल जाते हैं जो कि आपको सेम फॉर्च्यूनर के अंदर भी मिलते हैं। एंड अगर ओ की बात करें तो वो आपको पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर मिलेंगे। एंड इसी के नीचे आपको हाइलक्स की ब्रांडिंग भी मिल जाएगी। साथ ही साथ इसके अंदर आपको अच्छा खासा ground clearance and full body cladding भी मिल जाएगी। जैसे कि बेस वेरिएंट है, लेकिन फिर भी आपको इसके अंदर फोर बाई फोर का ऑप्शन मिल जाता है, क्योंकि हाइलक्स के अंदर आपको four by four option as a standard option ही है। अब अगर रूफ से बात करें तो इसके अंदर आपको जो एंटीना मिलेगा वो आगे की तरफ प्लेस्ड मिलेगा। एंड अगर टोयोटा हाइलक्स के मेन कॉम्पिटिटर की बात करें तो वो रहेगी ईसुजू वी क्रॉस। एंड जैसे कि आप जानते ही होंगे कि टोयोटा हाइलक्स के प्राइसेस अभी तक रिवील नहीं हुए, लेकिन अगर हम एस्टिमेट लगाएं तो इसका base variant 32 lakh ex showroom cost करेगा, जो कि ऑन रोड आते आते 36 से 38 लाख के बीच में कॉस्ट करेगा आपको। अब रियर साइड से बात करें तो वही लुक मिलती है जो कि आपको अदर पिकअप ट्रक्स के अंदर मिलती है। रियर से बात करें तो इसके अंदर आपको एलईडी टेल लैम्प्स एंड नीचे की तरफ आपको ब्लैक बम्पर मिल जाता है, जिसके अंदर आपको फोर रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे। एंड अगर हम देखें इसका बूट स्पेस तो इसके अंदर आपको ample amount of boot space मिल जाता है जो कि ऐसे खुल जाता है। एंड इसके अंदर आप काफ़ी सारी मॉडिफिकेशंस भी करा सकते हैं एंड ईजीली आप इसके अंदर अपना घर शिफ्ट भी कर सकते हैं। एंड होपफुली इस कार के अंदर अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी का यूज़ करो जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा रफ एंड टफ कार बना सके। अब इसके इंजन ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर आपको 2.8 लीटर डीजल इंजन ऑप्शन मिल जाता है जो कि 201 bhp की पावर निकालता है एंड 420 Nm का टॉर्क। इसके साथ आपको six speed manual gear box ही मिलेगा। अगर आप इसका टॉप एंड वेरिएंट लेंगे तो इसके अंदर आपको सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन मिलेगा। एंड अगर इसके वेरिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे जो कि रहेगा हाई एंड स्टैंडर्ड। जो आप देख रहे हैं ये है इसका स्टैंडर्ड वेरिएंट। कलर ऑप्शंस की बात करें तो स्टैंडर्ड वेरिएंट के अंदर आपको दो कलर ऑप्शंस ही मिलेंगे जो कि रहेंगे super white and metallic grey.
पर्सनली मेरे को इसका मेटेलिक ग्रे कलर ऑप्शन ज़्यादा अच्छा लग रहा है as comparatively to super white colour. तो चलिए अब आपने देख ही ली ये कार एक्सटीरियर से। अब हम चलते हैं इसके इंटीरियर में एंड देखते हैं आपको इसके बेस वेरिएंट के अंदर क्या क्या फीचर्स ऑफर करे गए हैं। अब इंटीरियर से बात करें तो इस कार के अंदर आपको फुल ब्लैक इंटीरियर्स मिलेंगे, साथ ही साथ सिल्वर इंसर्ट्स भी मिलेंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक दे रहे हैं। ड्राइवर साइड डोर से स्टार्ट करें तो इस कार के अंदर आपको all four power windows and electrically adjustable and foldable ORVMs के कंट्रोल मिल जाएंगे। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो इसके लेफ्ट साइड में आपको steering mounted audio control and cruise control जैसे ऑप्शंस भी आ जाएंगे इस वेरिएंट के अंदर। साथ ही साथ आपको काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स भी मिल जाएंगे जैसे कि traction control, hill hold control and down hill assist. And जैसे कि टोयोटा हाइलक्स के अंदर four by four as a standard option आ रहा है तो यहाँ पे आपको मिलेगा इसका नॉब। अब अगर इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की बात करें तो इसके अंदर भी आपको काफ़ी बड़ी एमआईडी मिल जाती है। सीट्स की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा आपको कंफर्टेबल फील होंगी, लेकिन इसके बेस वेरिएंट के अंदर आपको फैब्रिक अपॉल्स्ट्री मिलेगी। अब सेंटर से बात करें तो दोनों एसी वेंट्स के बीच में आपको डिजिटल क्लॉक मिल जाएगी एंड उसी के नीचे एट इंचेस का बड़ा इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिल जाएगा with Apple CarPlay and Android Auto. And इसी के नीचे देखें तो आपको मैनुअल एसी मिलता है। मेरे अकॉर्डिंग इस प्राइस ब्रैकेट में आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल तो मिलना चाहिए था। एंड अगर सेंटर से देखें तो इसके अंदर आपको फ्रंट आर्मरेस्ट एंड एक बॉटल होल्डर मिल जाता है। ओवरऑल इसका कैबिन आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस लगेगा। अब रूफ से बात करें तो इस कार के अंदर आपको two cabin lamps, sunglass holder and auto dimming IRVM भी मिल जाएगा। ओवरऑल हम देखें तो टोयोटा हाइलक्स के बेस वेरिएंट के अंदर भी आपको सारे प्रैक्टिकल फीचर्स मिल जाती हैं। रियर से बात करें तो इसके अंदर आपको adjustable headrest and armrest का ऑप्शन मिल जाता है। एंड रियर पैसेंजर्स को कुछ ऐसी आएगी फ्रंट डैशबोर्ड की लुक जो कि आपको सिमिलर ही लगेगी टोयोटा फॉर्च्यूनर से। साइड से बात करें तो यहाँ पे आपको दो ग्रैब हैंडल मिल जाती हैं जो कि आपकी एंट्री और एग्जिट काफ़ी ज़्यादा ईजी कर देंगे। एंड अगर रियर डोर की बात करें तो यहाँ पे आपको पावर विंडो के control, bottle holder and speakers मिल जाएंगे। एंड यहाँ से आप अपना देख सकते हैं कार्गो स्पेस जो कि काफ़ी ज़्यादा ह्यूज मिल जाता है आपको टोयोटा हाइलक्स के अंदर। सो, मेरे अकॉर्डिंग से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सेगमेंट है जिसके अंदर आपको अच्छा खासा स्पेस भी मिल जाता है एंड एक प्रैक्टिकल कार मिल जाती है। एंड अगर हम इसको प्लेस करें तो ये टोयोटा इनोवा क्रिस्टा से ऊपर है एंड टोयोटा फॉर्च्यूनर से नीचे है। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video and please subscribe to this channel for more interesting videos.